जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं के आर कृष्णा और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस K R Krishna Mishra YouTube channel पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टैक्स क्या होता है और इसे कौन पे करते हैं, इनके क्या-क्या प्रावधान हैं, इन सारे चीज़ों पे हम डिस्कशन करने वाले हैं और जो भी ज़रूरी चीज़ें होंगे वो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नए-नए वीडियो समय पर मिलते रहें। जिन लोगों को taxation से संबंधित समस्याएं हैं उनको इस प्लेलिस्ट के माध्यम से जो तमाम वीडियो आने वाले हैं उससे काफ़ी मदद मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि टैक्स क्या होता है। सुनिए, ध्यान से सुनिएगा। समुद्र का जल भाप बनकर बादल बन जाता है और फिर वही बादल वर्षा की बूंदें बनकर जल जल में मिल नदियां बन सागर बन जाता है। वही जल अर्थ है। टैक्स जो है, टैक्स वह अर्थ है, टैक्स वह वेल्थ है जो राज्य का आधार है, और डोनेशन वह वेल्थ है जो समाज का अधिकार है। ये समाज ही सागर है और यदि सागर का जल सागर में ना मिले तो वह अर्थ अनर्थ है। आप सुनते आते होंगे, आपको पता होगा कि सरकार जो है, जो हमारा लोकतंत्र है, उसमें जितना भी नौ छह होता रहता है वो सब इसी पैसों पे होता है। जी हाँ, टैक्स के ही अमाउंट पे होता है। ये टैक्स के ऊपर गेम बनता है और टैक्स के ऊपर ही सारा खेल चलता है। टैक्स सरकार का एक प्रकार का इंपॉर्टेंट सोर्सेज है, सोर्सेज ऑफ इनकम है। जैसे आम व्यक्ति के अन्य अन्य पहलुओं से इनकम आते हैं, उसी प्रकार से सरकार के पास भी अन्य अन्य पहलुओं से पैसे आते हैं और वो सरकार का आधार होता है, बेस होता है एक प्रकार का। समझिए तो उनके काम करने के लिए, उनके पूरे समाज के ऊपर जो भी चीज़ें वो करते हैं उनके लिए वो एक तरह से आधार होता है, बेस होता है। मैंने कहा कि यदि सागर का जल सागर में ना मिले तो अर्थ अनर्थ है। इसलिए सरकार जो होती है वो टैक्स लेती है और समाज दान देती है। यह है चाणक्य कॉन्सेप्ट। टैक्स का मतलब है कि आपने जो अर्जित किया एक वर्षों के भीतर, उसका एक अंश आप सरकार को देते हैं। इसके लिए पूरा पैरामीटर तैयार है जो कि आपके ऊपर लागू होता है। सरकार ने जो नियम कानून कायदे बना रखे हैं उसके तहत आपको टैक्स को पेमेंट करना होता है, टैक्स का पेमेंट करना होता है। And it is compulsory extortion to the government.
हमारे देश के जितने भी लोग हैं उन सब के लिए टैक्स देना कंपलसरी होता है। लेकिन हाँ, इसमें भी उन्होंने कैटेगराइज कर रखा, उन्होंने कहा है कि जो एक लिमिट जो बनाया गया है उस लिमिट से ऊपर आते हैं उन्हीं को टैक्स देना है, उसके नीचे जो आते हैं उनको टैक्स नहीं देना है। चीज़ों को अच्छी तरह से समझिए। ज़्यादातर लोग टैक्स से डरते हैं, उन्हें लगता है कि ये आखिर कॉन्सेप्ट क्या है। तो समझिए इस चीज़ों को। हमारी जो सरकार है वो जो काम करती है, उनके चाहे राजनीतिक गतिविधियां हो या फिर सामाजिक गतिविधियां हो, जिनके ऊपर भी वो काम करते हैं उनके लिए उन्हें फंड की ज़रूरत होती है। और वो पैसे कहाँ से आते हैं, तो वो है मुख्य जो सोर्स है उनका, वो है टैक्स। टैक्स दो प्रकार के होते हैं, पहला डायरेक्ट टैक्स और दूसरा इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, वो हम सब कुछ आपको बताएंगे बारीकी से, एक एक कॉन्सेप्ट करके हम आपको समझाएंगे। छोटा छोटा वीडियो होगा, बशर्ते आपको वीडियो पूरा देखना है, अंत तक देखना है। अब टैक्स किसे देना है? इस देश में रहने वाले सभी व्यक्ति को टैक्स देना है, सिवाय कुछ लोगों को जिनको सरकारों ने इस प्रोसेस से एग्जेम्प्ट कर रखा है। एग्जेम्प्ट का मतलब जिनको नहीं करना है, जिनको पेमेंट नहीं करना है, जो इस दायरे में नहीं आते हैं उन्हें टैक्स का पेमेंट नहीं करना है। बशर्ते हाँ, उसमें से कुछ लोग हैं जिनको गवर्नमेंट को अपना डाटा दिखाना पड़ता है। अब देखिए, सरकार आपसे हिसाब किताब लेना चाहती है, सरकार चाहती है, वो जानना चाहती है कि आपने कौन-कौन से सोर्सेज से कितने पैसे कमाए, और वो सारे सोर्सेज उन्हें पता होना चाहिए। इसीलिए वो साल के अंत में आपसे कहते हैं कि हमें यह बताओ कि तुम्हारा इनकम का सोर्स क्या है, तुम्हारा टैक्स कितना बनता है, तुम टैक्स देते भी हो या नहीं देते हो। इन सारा का हिसाब किताब आपको सरकार को बताना होता है, और यही होता है टैक्स। आपको प्रत्येक फाइनेंशियल ईयर के अंत में जो भी हिसाब किताब होते हैं उन सब का जो मूल्यांकन होता है वो करके एक फॉर्म भर करके जो आईटीआर के रूप से जाना जाता है, इनकम टैक्स रिटर्न। तो ये जो रिटर्न है वो एसएससी के द्वारा भरना पड़ता है। ये जो करदाता होते हैं, जिसको हमने अभी एसएससी के नाम से कहा है, ये करदाता अपने जो रिटर्न फाइल करते हैं उसमें वो सबसे पहले ये चूज करते हैं कि उनका कैटेगरी क्या है, वो कौन से कैटेगरी में आते हैं, वो कौन से उनके ऊपर स्लैब रेट लगता है, कौन से रेट उनके ऊपर लगता है, उनको कितना एग्जेम्पशन मिल रहा है, उन्होंने कौन कौन से सोर्सेज से इनकम कमाए हैं, ये सारी चीज़ों का उनको कितना डिडक्शन मिलना है, किन, कितना छूट मिलना है, उन्होंने अगर कोई डोनेशन दिया है तो उस डोनेशन को भी कंसीडर करके वो पूरी तरह से एक चिट्ठा बनाते हैं, सीट बनाते हैं।
वो सीट तैयार करके, स्टेटमेंट तैयार करके वो सरकार को भेजते हैं। पहले के ज़माना में ऑफलाइन हुआ करता था, अब भी आप ऑफलाइन सेंड करते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, लेकिन अब आपको ऑनलाइन भी सुविधा हो चुका है, वेरीफाई करके आप सेंड कर सकते हैं। एक साधारण व्यक्ति के लिए यह प्रोसेस थोड़ी सी जटिल होती है क्योंकि उन्हें पता नहीं होता है कि टैक्स का क्या प्रावधान होता है, इसीलिए वो जो अपने जो उनके टैक्स कंसल्टेंट होते हैं, जो सलाहकार होते हैं, टैक्स सलाहकार, उनके पास वो जाते हैं और उनसे कहते हैं कि मुझे टैक्स रिटर्न फाइल करना है और आप हमें ये ये चीज़ें करके दीजिए। वो सारे डिटेल्स लेते हैं टैक्स पेयर से और फिर उसको फिल करके भेज देते हैं भारत सरकार के जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है उनके पास। उन सब का निरीक्षण किया जाता है और उसके बाद वो आपको फाइनली इंटीमेट करते हैं, बताते हैं, सूचना देते हैं कि आपका रिटर्न ठीक है या इसमें कुछ गड़बड़ी है। जो भी चीज़ें होती है वो सारा कुछ आपको वहां पर बताया जाता है। तो टैक्स एक प्रकार का कंपलसरी पेमेंट होता है जो कि टैक्स पेयर के द्वारा सरकार को किया जाता है। सरकार के पास यह एक इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इनकम होता है, इसीलिए वो आप इसको डिनाई नहीं कर सकते हैं। आप ऐसा नहीं कह सकते हैं कि ये पैसा हमने कमाया है और हम टैक्स नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि सरकार का मानना है कि आप इस देश के अंतर्गत रहते हैं, आपको ज़रूरी जीवन जीने के लिए जितना पैसे की ज़रूरत है, अगर आप उतना कमाते हैं तो ठीक है, अगर उससे ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा आप पैसे कमाते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने दूसरों का पैसा कमाया है, भले ही उसमें आपने अपना एबिलिटी, अपना स्किल, जो भी चीज़ें हों आपने अपना यूज़ किए हों, लेकिन चूंकि यह पैसा दूसरों का होता है इसीलिए आपको इसका टैक्स पेमेंट करना होता है। सर, इस टैक्स पेमेंट का क्या होता है, इस टैक्स का क्या होता है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस टैक्स के अमाउंट से सरकार अलग-अलग काम करती है। उस पैसे से समाज के अलग-अलग पहलुओं पर, अलग-अलग कॉन्सेप्ट के ऊपर, road, rail, dam, school, hospital और बहुत सारे ऐसे सरकारी अनुसंधान के ऊपर काम करते हैं। ये सरकारी प्रोसेस है जिसके माध्यम से सभी को गुजरना पड़ता है और आपको भी इसके माध्यम से गुजरना होता है। इसलिए अगर आप कमाते हैं, खाते हैं तो टैक्स का पेमेंट जरूर कीजिए। यह एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स होता है जो हमारे देश को मजबूती भी प्रदान करता है।
ये सारी चीज़ें आप कैसे कर सकते हैं, इन सब के ऊपर हम एक एक करके वीडियो बनाएंगे। यह वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो इसीलिए मैं आपको एक एक वीडियो करके सारी चीज़ें डिटेल्स में बताऊंगा कि इनकम टैक्स एक्ट किसके ऊपर लगता है, कौन इसका पेमेंट करते हैं और इस पेमेंट का क्या होता है। दोस्तों, टैक्स दो प्रकार के होते हैं, एक तो हो गया डायरेक्ट टैक्स और दूसरा हो गया इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स का जो पेमेंट होता है वो वही लोग करते हैं जिनके ऊपर इम्पोज किए जाते हैं। मतलब ये हुआ कि डायरेक्टली अगर आपको टैक्स का पेमेंट करना होता है, डायरेक्टली आपके ऊपर टैक्स का इम्पोज होता है, तो वो होता है डायरेक्ट टैक्स, जिसको आप इनकम टैक्स के नाम से जानते हैं। और जो कुछ आपको इनडायरेक्टली पेमेंट करना होता है वो होता है इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स एक प्रकार का ऐसा पेमेंट होता है जो इनडायरेक्टली पेमेंट किए जाते हैं देश के तमाम लोगों के द्वारा। आप सभी कुछ ना कुछ सामान खरीदते हैं आए दिन, और उस सामान के ऊपर जो टैक्स लगता है वो होता है इनडायरेक्ट टैक्स। और सरकार को एक भारी मात्रा में जो पैसे प्राप्त होते हैं, कंपलसरी पेमेंट, हमने कहा कि टैक्स कंपलसरी पेमेंट होता है, ये जो पैसे होते हैं कंपलसरी पेमेंट या टैक्स, ये भारी मात्रा में सरकार को प्राप्त होते हैं, जिसका प्रयोग वो अलग-अलग पहलुओं पर करते हैं। दोस्तों, डायरेक्ट टैक्स के बारे में मैंने कहा जिसके ऊपर इंपोज होगा वही पे करते हैं, और इनडायरेक्ट टैक्स के मतलब होता है कि जिनको इंपोज तो हुआ है दूसरे के ऊपर, लेकिन पेमेंट कोई और कर रहे होते।